हाय फ्रेंड्स, मैं अर्चना त्यागी from women planet dot in.
हाय, मैं Pooja।
हम आपको फिर से एक hair style दिखाएंगे। क्या नाम है पूजा उस hair style का?
Bridge hair style.
Bridge hair style. तो हम आपको दिखाएंगे ब्रिज hair style. तो आइए देखते हैं पूजा मेरे बालों पे कैसे ब्रिज hair style बनाती हैं और आपको कैसा लगता है।
पहले हम अपने बाल को सुलझा लेंगे अच्छी तरह से, ओके। और हम यहाँ पे एक मोटी सी अच्छी सी लेयर लेंगे। जैसे सिंपल वाली हम चोटी बनाते हैं अर्चना, वैसे पहले करेंगे।
हम्म
और उसके साथ साथ ही लास्ट वाली जो लेते हैं लेयर, उसके साथ हम थोड़े से बाल, एक लेयर बाल हम निकालेंगे।
हम्म ओके।
हम्म और फिर से वही चोटी बनाना स्टार्ट करेंगे। चोटी बना रहे हैं और ये वाली जो लेयर है ना थोड़ी सी, हाँ, ये हम निकालेंगे ऐसे करके।
ओके।
ऐसे ही हम लेयर लेते जाएंगे और छोड़ते जाएंगे थोड़े थोड़े बाल।
हम्म छोटे जाएंगे। हम्म
अब यहाँ पे हम इसको थोड़ी देर के लिए यहाँ पे ब्लॉक कर देंगे ताकि ये बाल चोटी खुले ना और हमारे hair style ख़राब ना हो।
हम्म ओके।
अब हम दूसरे साइड यही करेंगे, वैसे ही हम एक अच्छी सी लेयर लेंगे बड़ी वाली और उसको सुलझा लेंगे। और हम इधर के बाल भी हम अच्छे से सुलझाएंगे ताकि ख़राब ना हो और ख़राब ना लगे और उलझा हुआ ना लगे।
हम्म
और फिर से हम यहाँ पे चोटी बनाना स्टार्ट करेंगे।
ओके।
सिंपल वाली चोटी, थ्री लेयर लेंगे, ऐसे करेंगे। और ये जो हम लास्ट वाला लेयर लेंगे, अब इसमें हम इधर वाले जो हमने लेयर छोड़े छोड़े थे उस वाले लेयर को हम लेंगे, ऐसे लेते जाएंगे।
हम्म। ओके। ओके, उसमें से ये लेते जाएंगे, है ना?
हाँ, जैसे जैसे हम चोटी बनाते जाएंगे वैसे वैसे हम एक एक लेयर लेते जाएंगे।
हम्म। ओके।
चोटी ऐसे आप देख रहे होंगे कैसे ये हम एक एक लेयर ले रहे हैं और ये चोटी बना रहे हैं।
हम्म।
इसको हम कहते हैं ब्रिज, ब्रिज hair style चोटी, है ना अर्चना?
हम्म, bridge hair style.
और हमें साथ साथ इस बीच में जो बाल हैं हम ये लेयर लेते जाएंगे और बनाते जाएंगे। हमें ये ध्यान रखना है इस hair style बनाने में हमारे एक्स्ट्रा बाल जो हैं वो तो नहीं आ रहे हैं बनाने में।
हम्म। हम्म। जो हमने उधर छोड़े थे वही ऐड होने चाहिए।
हाँ, उनके साथ कोई एक्स्ट्रा hair style ना आए, बाल ना आए। हम्म अब ये हम यहाँ पे एंड करेंगे और ये वाला रबड़ भी निकालेंगे। अर्चना ये आप पकड़ो, और ये हम इसके साथ साथ ऐसे करके, है ना, ऐसे रबड़ लगा लेंगे। और ये रबड़ लगा दिया, थोड़ा सा लूज़ कर दिया। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको उठाएंगे।
और ये बन गया हमारा ब्रिज hair style.
इसमें हम बालों को खुला भी छोड़ सकते हैं, है ना?
हाँ, खुला भी छोड़ सकते हैं, खुला छोड़ के बस आपस में उसको ना पिन अप करना है बस, और आप ऐसे भी कर सकते हो।
बस इन दोनों को आपस में ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, इसको और इसको। हाँ, thank you Pooja bridge hair style बनाने के लिए मेरे बालों पे।
Welcome. हाँ, अब ये
तो दोस्तों कैसा लगा आपको ब्रिज hair style का वीडियो? तो
मूव हो जाओ, आप दिखाओ, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये hair style और बिल्कुल यूनिक सा है।
या
हाँ, बहुत यूनिक है अर्चना ये हेयर स्टाइल और काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हाँ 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 इसे हम हम्म हम्म
लॉन्ग हेयर पे ये और भी अच्छी लगेंगी।
इसे हम साड़ी पे, सूट पे, जीन्स पे, किसी पे भी बना सकते हैं।
हाँ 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 हाँ, साड़ी पे बेटर, साड़ी पे बहुत प्यारा लगेगा, सूट पे भी बहुत अच्छा लगेगा।
हम्म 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 तो दोस्तों जैसा भी लगा आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट ज़रूर लिखें कमेंट बॉक्स में, और but don't forget to like, share and subscribe. Bye bye.
Bye.